कोयले जैसे बाल होंगे आपके इस रेमेडी को लगाने के बाद। लाइव रिजल्ट आपके साथ शेयर किया, आप देख सकते हैं कि इस रेमेडी को लगाने के बाद कितना बेस्ट रिजल्ट मिला है और पहले बाल कैसे सफ़ेद थे।
अगर आप भी ग्रे हेयर्स, वाइट हेयर से परेशान हैं तो आज की वीडियो आपके लिए है। गाइस, सफेद बाल होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि जेनेटिक, पोल्यूशन, धूल मिट्टी या फिर डाइट प्रॉपर ना लेना। कोई भी कारण हो सकता है जिसके कारण कि उम्र से पहले ही हमारे सफेद बाल होना स्टार्ट हो जाते हैं। अगर उम्र के हिसाब से बाल सफेद हों वो तो माना जा सकता है, बट आजकल छोटे बच्चों के ही ग्रे हेयर्स देखने को मिल रहे हैं। व्हाइट हेयर्स की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम बढ़ चुकी है। तो आज उसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैंने आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर किया है। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगेगी। वीडियो अच्छी लगे तो जाते हुए वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना। आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन और सपोर्ट मिलती है। अपना प्यार मेरे चैनल पर इसी तरह बना के रखिएगा।
अगर आप चाहते हैं कि आपके सफ़ेद बाल भी कोयले जैसे काले हो जाएं नेचुरल रेमेडी से, तो आपको इसे लोहे के बर्तन में बनाना होगा। अब आपको लेना है जी दो से तीन चम्मच कलौंजी सीड्स के पाउडर। कलौंजी को अच्छी तरह से पीस कर आप उसका फाइन पाउडर बना लीजिए, या फिर मार्केट में आपको इसका पाउडर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको लेना है जी amla powder दो चम्मच के करीब। नेचुरल तरीके से amla powder हमारे बालों को काला करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है। अब हम इसमें जो जो चीज़ें ऐड करते जाएंगे आपको उन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करते जाना है। गाइस, अब आपको लेना है जी अनियन। आपको रेड कलर का अनियन ही यूज़ करना है, आपको वाइट कलर का अनियन यूज़ नहीं करना है। इसको अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए और दोनों साइडों से इसे कट कर लीजिए। अब आपने देखा होगा कि onion hair oil, onion shampoo market में बहुत ही ज़्यादा अवेलेबल है, जो कि आप सभी को पता है कि अनियन हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। अगर आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम है तो आप अनियन हेयर ऑयल यूज़ कर सकते हैं अपने बालों के लिए, बालों का झड़ना रोकने के लिए। अब इस रेमेडी के लिए आपको अनियन के छोटे-छोटे पीसेस इस तरह से कट कर लेने हैं। आपको इसको पील ऑफ नहीं करना है, छिलकों समेत ही इसको कट करना है, क्योंकि अनियन के छिलके से जो ब्लैक कलर निकलता है वो हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। नेक्स्ट आपको लेना है जी फेन्यूग्रीक सीड्स का पाउडर, मेथी दाने का पाउडर एक चम्मच के करीब आपको इसमें ऐड कर देना है। इससे आपके बालों में स्मूथनेस आएगी, आपके बाल शाइनी और सॉफ्ट होंगे। नेक्स्ट आपको लेना है जी पानी, एक से डेढ़ गिलास इसमें पानी ऐड कर दीजिए। अब आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद ऐसे ही रहने देना है गाइस, ओवरनाइट के लिए इसको छोड़ दीजिए। नेक्स्ट मॉर्निंग जब आप देखेंगे कि आंवले के कारण हमारा पूरा का पूरा पानी ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो चुका है। जो अनियन के पील हैं वो भी ब्लैक कलर में बहुत ही अच्छा सा कलर देंगे आपको। आपको पूरी रात इसको ऐसे ही रहने देना है। नेक्स्ट मॉर्निंग आपका पानी आपको बिल्कुल इस कलर का नज़र आने वाला है। इसको स्टेन कर लीजिए और स्टेन करने के बाद आपको इस पानी को कैसे अपने बालों पर यूज़ करना है वही मैं आगे आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अब आपको लेना है जी एक बाउल, इसमें ऐड कीजिए हिबिस्कुस फ्लावर्स का पाउडर, यानी कि गुलहड़ के फूलों का पाउडर आपको लेना है और दो से तीन चम्मच इसमें ऐड कर देना है, जो नेचुरल तरीके से आपके बालों को बहुत प्यारा सा कलर देता है। नेक्स्ट आपको लेना है जी amla powder. Amla powder जैसे कि मैंने बताया है आपको कि आपके सफ़ेद बालों को काला करने के लिए नेचुरल तरीके से वर्क करता है। आपके बालों की जड़ों में जाकर आपको दो से तीन चम्मच amla powder ले लेना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रही हूँ गाइस reetha powder. Reetha powder आप देख सकते हैं कि जो भी हर्बल शैम्पू आप यूज़ करती हैं उसमें रीठे पाउडर का इस्तेमाल ज़रूर किया जाता है, क्योंकि reetha हमारे बालों को सॉफ्ट, शाइनी और सिल्की बनाने में हेल्प करता है। आपको एक चम्मच के करीब जहाँ पर reetha पाउडर ऐड कर लेना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ shikakai powder. Shikakai powder का भी आपको एक से डेढ़ चम्मच लेना है। गाइस जो हमने इसमें आंवला, reetha और shikakai डाली है, इन तीनों चीज़ों का कॉम्बो हमारे हेयर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। इन तीनों चीज़ों को लगाने से हमारे बाल नेचुरल तरीके से जो वाइट हैं वो ब्लैक कलर में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाते हैं। इन तीनों चीज़ों को अगर आप मिक्स कर कर बालों पर अप्लाई करते हैं तो आपको बहुत ही बेस्ट और औसम रिजल्ट देखने को मिलता है। नेक्स्ट मैं जहाँ पर ले रही हूँ हिना पाउडर। हिना पाउडर ऑप्शनल है। अगर आप बालों को अच्छी तरह से कलर देना चाहते हैं तो हिना पाउडर ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। आप जो भी बालों पर मेहंदी लगाना पसंद करते हैं उसके तीन से चार चम्मच आपको इसमें ऐड कर देने हैं। और जो हमने ब्लैक कलर का पानी तैयार किया था अनियन को डालकर साथ ही साथ आंवले को मिक्स कर कर ओवरनाइट के लिए छोड़ा था, वही पानी डालकर आपको इसका गाढ़ा थिक पेस्ट तैयार कर लेना है। और दो से तीन घंटे के लिए इसको अच्छी तरह से कवर कर कर छोड़ दीजिए ताकि इसमें जो जो चीज़ें हमने ऐड की हैं वो अच्छी तरह से इन्हेंस हो जाएं और आपको बहुत ही प्यारा सा कलर मिले। अब जिनके बालों पर आप इस्तेमाल कर रहे हैं पहले शैम्पू की हेल्प से बालों को वॉश कर लीजिए और वॉश करने के बाद आपको इस पैक को अपने बालों पर अप्लाई करना है। आप देख सकते हैं कितने वाइट हेयर्स हो रखे हैं फ्रेंड्स फ्रंट साइड से अब आपको लाइव रिजल्ट दिखाने वाली हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिए, स्किप मत करना। अब आपको साथ ही साथ इस पैक को पूरे बालों की जड़ों पर अच्छी तरह से अप्लाई कर लेना है। कुछ व्यूअर्स ये कमेंट करते हैं कि दी हमने अप्लाई किया था बट हमें अच्छा रिजल्ट नहीं मिला है। तो गाइस मैं जो जो इंस्ट्रक्शंस आपको वीडियो में बताती हूँ आपको उन उन चीज़ों को ज़रूर फॉलो करना चाहिए। मैं जैसे आपको बता रही हूँ वैसे वैसे इस पैक को बनाकर अपने बालों पर लगाना चाहिए। जैसे कि इस पैक को लगाने से पहले आपको शैम्पू का इस्तेमाल कर लेना है और इस पैक को लगाने के बाद आपको शैम्पू का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। आप पूरी वीडियो नहीं वॉच करते हैं, बीच में से स्किप कर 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 वीडियो देखते हैं, इसलिए आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाती। तो गाइस इस पैक को पहले अपने हेयर्स की रूट्स पर अप्लाई कीजिए और जो पैक बच जाए उसे अपने बालों की लेंथ पर अप्लाई कर लीजिए और एक घंटे के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दीजिए। एक घंटे के बाद नॉर्मल पानी से आपको बालों को वॉश कर लेना है और वॉश करने के बाद आप देखेंगे कि आपको कितना प्यारा रिजल्ट मिला है। हेयर वॉश करने के लिए आपको नॉर्मल पानी यूज़ करना है, ना ही ज़्यादा ठंडा और ना ही ज़्यादा गर्म। एक घंटे के बाद जब मैंने इनके हेयर वॉश किए तो रिज़ल्ट देखिए कितना प्यारा ब्लैक कलर इनके बालों पर आया है। अगर आपको फर्स्ट टाइम इसका बेस्ट रिजल्ट नहीं मिला है तो आप सेकंड टाइम दोबारा इसे बनाकर अपने बालों पर अप्लाई कीजिए और एक घंटे के बाद वॉश करके देखिए आपके बाल सारे के सारे ब्लैक कलर में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा।
I hope guys कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो नीचे लाइक का बटन है, जाते हुए वीडियो को लाइक जरूर करके जाइएगा। आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत सारी मोटिवेशन और सपोर्ट मिलती है। मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे क्लिक कीजिए और ग्रे में कन्वर्ट कर दीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है, आपको कोई भी पैसा नहीं लगेगा। आप और भी अच्छी अच्छी और यूजफुल वीडियो देख सकते हैं। अगर आपने कभी भी मेरे चैनल पर विजिट नहीं किया है तो आज ही मेरे चैनल jeewan beauty tips पर विजिट कीजिए। आपको वहां पर बहुत सारी होम रेमेडीज, हेयर कलर्स देखने को मिलेंगे जो कि नेचुरल तरीके से आपकी हेयर और स्किन की केयर करेंगे। मिलते हैं मेरी नई और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching, take care, bye bye.